आज है इसकी सेकंड क्लास, जीरो टू क्लास। अगेन मैं आपके सामने पुरानी वाली ही बैलेंस शीट लेके चलूँगा मैं, सिर्फ समझाने के पर्पज से। एक बार हमें सारा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए ना, फिर तो हम नई वाली बैलेंस शीट के अंदर इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। ये है बैलेंस शीट, लाइबिलिटी और एसेट और एसेट। हमने दो बैलेंस शीट बना लिया है। इनफैक्ट हमें कितने बनाने हैं? तीन बनाने हैं, है ना। ये लीजिए, ये बन गया तीन। इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। तीन बैलेंस शीट बन गए। और अब इसके अंदर हम कुछ आइटम जैसे शेयर कैपिटल और क्रेडिटर, और इस साइड देखें हम फिक्स एसेट्स पाँच लाख का, डेटर दो लाख का और कैश सात लाख का। टोटल कितने का हो गया सर? सात लाख और सात लाख चौदह लाख, ये भी चौदह लाख, चार लाख, चार लाख रुपए ये कर लेते हैं और दस लाख ये कर लेते हैं, ठीक है। या फिर, या फिर छः लाख ये कर लेते हैं और आठ लाख ये कर लेते हैं, ठीक है। इस कंपनी का भी मैं आपको दे देता हूँ फिक्स एसेट्स तीन लाख, डेटर दो लाख, डेटर के बाद कैश तीन लाख और हेयर शेयर कैपिटल मान लेते हैं कितने हो गए, तीन तीन छः दो आठ, तो पाँच लाख और बाकी क्रेडिटर, क्रेडिटर कितने हो गए सर ये तीन लाख, टोटल कर लेते हैं, ये भी आठ लाख और ये भी आठ लाख। दो कंपनी की बैलेंस शीट है ये, दोनों कंपनी का नाम लिख देता हूँ। इसका नाम मैंने दे दिया, होल्डिंग है तो इसलिए एच लिमिटेड और इसको एस लिमिटेड नाम दे दिया, ठीक है ना। अब ये कंपनी इस कंपनी के अंदर स्टेक खरीदना चाहती है, शेयर्स को खरीदना चाहती है ये कंपनी इस कंपनी के, ठीक है। तो बट ऑब्वियस सी बात है, जब ये कंपनी इस कंपनी को खरीदेगी तो अभी तक जितने भी हम एग्जाम्पल करेंगे ना, उसमें बड़ा बेसिक सा एक हम कॉन्सेप्ट फॉलो करेंगे कि हम कैश में ही खरीदेंगे। वैसे खरीदने को तो हम इसको अपनी कंपनी के शेयर्स भी दे सकते हैं, हम अपनी कंपनी की और आइटम भी दे सकते हैं इसको, लेकिन अभी मैं समझाने के लिए सिर्फ और सिर्फ किस में लेके चलूंगा, कैश। ये मत समझना कि हमेशा कैश में ही होगा, ठीक है ना। तो चलिए कैश में खरीदते हैं। मान लेते हैं कि जो ये कंपनी है, जो हमारे पास ये कंपनी है, इस कंपनी से और इस कंपनी की बातचीत चली आपस में, यानी एच लिमिटेड और एस लिमिटेड की बातचीत में एस लिमिटेड जो है अपनी कंपनी का स्टेक देने को तैयार हो गया ये, और सर कितने का देने का तैयार हो गया ये, मान लेते हैं तीन लाख में। यानी अब ये कंपनी इस कंपनी को अगर अंडरटेक करना चाहता है, कंपनी को पूरा लेना चाहता है अपने अंडर में, तो इसे कितने रुपए खर्चने होंगे, तीन लाख होंगे, क्योंकि ये कितने में बिकने के लिए तैयार है, तीन लाख रुपए इसे खर्चने होंगे। तो वेरी सिंपल सी बात है, अगर तीन लाख रुपए खर्चने हुए तो इसके पास है कितना, सात लाख, सात में से तीन निकल जाएंगे इसके, तो तो सर इसके पास बचेंगे कितने, इसके पास बचेंगे चार लाख रुपए कैश, और एक आ जाता है, जैसे ही ये इन्वेस्ट करेगा तो क्या आ जाएगा इसके पास, इसके पास आ जाएगा इन्वेस्टमेंट, इसके पास आ जाएगा इन्वेस्टमेंट।
ये कितना लिखा था मैंने पहले? दो लाख, और ये चार लाख रुपए बचेगा। कैसे बचेगा सर चार लाख रुपए? ये रहा हमने किया हुआ है, ठीक है। तो सर जैसे ही ये तीन लाख रुपए निकालेगा तो इसके पास एक जनरेट होगा बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट, और इन्वेस्टमेंट कितने का? तीन लाख का। ध्यान से देखिए आप, इसका मतलब आप तीन लाख का इन्वेस्टमेंट ये क्लियर है यहां तक। इसके देखो पूरे वही टोटल है, इसका भी टोटल है। अब हम कंसोलिडेट बैलेंस शीट बनाते हैं। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, हम एफ ए लिखेंगे, फिक्स एसेट्स। तो सर फिक्स एसेट्स कितने होंगे बताइए? सर फिक्स एसेट्स होगा पाँच लाख प्लस तीन लाख, यानी कितने हो जाएंगे? आठ लाख। समझ रहे हो? फिक्स एसेट्स के बाद डेटर कितने हो जाएंगे? डेटर हो जाएंगे हमारे दो लाख प्लस दो लाख, यानी चार लाख। डेटर के बाद अगर हम कैश की बात करें तो कौन बताएगा कैश क्या होगा? पहले कितना था? चार लाख प्लस तीन लाख, कितने हो गए? सात लाख। ठीक है। शेयर कैपिटल कितने का है? शेयर कैपिटल हम अपना ही लेते हैं छह लाख, हम दूसरे का शेयर कैपिटल नहीं लेंगे। अब यहां से कैंसिल होने वाला जो फिगर है ना, वो कौन सा अमाउंट है सर? यहां से अगर मैं कैंसिल की बात करूं ना, इसकी बात करते हैं अगर हम इसकी, तो क्या कैंसिल हो सकता है इसमें से? सर इसमें से जो कैंसिल हो सकता है ना, वो तीन लाख रुपए कैंसिल हो जाएगा, है ना। मैंने कहा कि जब सामने वाली कंपनी को हम खरीदते हैं ना, तो उसके शेयर्स को हम अपने शेयर्स में नहीं जोड़ करके, उसके रिजर्व को अपने रिजर्व में नहीं जोड़ करके, हम उसके सारे एसेट्स और लाइबिलिटी को जोड़ लेते हैं। इनडायरेक्टली देखोगे तो इम्पैक्ट वही रहता है, जैसे कि लास्ट क्लास में देखा था हमने। सर क्रेडिटर तो जोड़ना पड़ेगा, है ना। क्रेडिटर, क्रेडिटर कितने का है बताओ? आठ लाख, और दूसरी कंपनी का तीन लाख, तो कितने हो गए? अब देखोगे सर तो इसका टैली जो है मैच नहीं होगा, ये अकाउंट मैच नहीं होगा। अब ध्यान से सोचो सर, आपने इन्वेस्टमेंट किया तीन लाख का और आपने अधिकार इसके ऊपर पा लिया कितने का? पांच लाख का। मींस आपने सामने वाली कंपनी को सस्ते में खरीद लिया, कह सकते हैं। तो आपको जब किसी कंपनी को हम सस्ते में खरीद लेंगे तो ये जो कंपनी एच लिमिटेड है ये चालाक निकला और ये रहा तो रहा फायदे में। सर क्या फायदे में रहा? भाई पांच लाख का सामान तीन में खरीद रहे हैं, तो जो फायदा हुआ ना उस फायदे को ये ले जाएगा पता है कहाँ? कैपिटल में। आपको पता है कि अकाउंट्स के अंदर जब कभी भी कोई भी फायदे की बात हुई है हमेशा कहाँ पहुंचता है वो?
कैपिटल रिजर्व में। और जब ये महंगे में खरीदता, मान लेते हैं सब, अभी एक एग्जांपल लूंगा मैं, अगर तीन लाख की चीज ये पांच लाख के जगह पे छह लाख पे करता तो बताइए क्या बनता? गुडविल। सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपने बताया तो बनता गुडविल। तो इसका मतलब यहाँ पे एक और पॉइंट्स जनरेट होने वाला है जिसका नाम क्या है हमारा सर? कैपिटल रिजर्व। और सर कैपिटल रिजर्व कितने का होगा? दो लाख का। अब देखिए टैली करके मैच हो जाएगा, ग्यारह और छह सत्रह, दो उन्नीस लाख और उन्नीस लाख। इस वाले कॉन्सेप्ट से क्या समझ में आता है? इस वाले कॉन्सेप्ट से समझ में ये आता है कि जब कभी भी हम किसी सामने वाली कंपनी को उसका शेयर कैपिटल के वैल्यू से कम के वैल्यू में उसको एक्वायर कर लें हम, तो वहां पे जनरेट होगा कैपिटल रिजर्व, और उस कैपिटल रिजर्व को हमें कंसोलिडेट बैलेंस शीट जो बनाएंगे हम, यानी जो कंबाइंड बैलेंस शीट बनाएंगे हम, उसके अंदर दिखाना पड़ेगा हमें। समझ में आई बात आपको? चलिए एक और, इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी बताइए? नहीं ना, समझ में आ रही है? अगले कॉन्सेप्ट पे चलते हैं, एक एक करके कॉन्सेप्ट समझते जाएंगे और हमारा काम आसान होता जाएगा। चलिए एक और बैलेंस शीट बना लेते हैं। अगेन सर यहाँ पे लाइबिलिटी, यहाँ पे अमाउंट, यहाँ पे एसेट्स, यहाँ पे अमाउंट, ये है हमारा बैलेंस शीट। ठीक है, अब इसके अंदर अमाउंट भी डाल ही लेते हैं ताकि ठीक रहे। फिक्स एसेट्स तब कॉपी करेंगे इसको, डेटर और कैश, शेयर कैपिटल और क्रेडिटर। अब कॉपी करते हैं इसको सो that थोड़ा इजी हो जाए। लीजिए, ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं हम अगेन बैलेंस शीट के अंदर। सर बैलेंस शीट के अंदर फिक्स एसेट्स मान लेते हैं छः लाख का, ये मान लेते हैं पाँच लाख का, और ये मान लेते हैं आठ लाख का। तो इस तरीके से सर आपके बैलेंस शीट का जो टोटल होगा उन्नीस लाख का हो गया, और ये टोटल भी कितने का जाएगा, उन्नीस लाख का। इसे मान लेते हैं तीन लाख और इसे मान लेते हैं सोलह लाख। ठीक है, यहाँ पे शेयर कैपिटल मान लेते हैं हम छः लाख का, क्रेडिटर दो लाख का, और ये एक लाख का, दो लाख का, तो दो छः आठ हो गए यहाँ पे, तो आठ, और ये हो गया हमारा पाँच लाख। ये दो कंपनी है, इसका नाम क्या दे दिया हमने, और इसका नाम एस लिमिटेड। फिर से हम खरीदेंगे, लेकिन खरीदा कितने का है ये डील भी पता होना चाहिए हमें। उस डील को मैं अलग से लिख देता हूँ। ये कंपनी अपने आप को सोल्ड करने को तैयार है, यानी ये कंपनी को वो एक्वायर करने के लिए पेमेंट करेगा सात लाख रुपए। क्या पेमेंट करेगा? सात लाख। अब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे क्या निकलने वाला है, गुडविल निकल। मैं एक एक करके करके दिखाता जाऊंगा, धीरे धीरे आपको पता चलते जाए, ठीक है ना। चलिए कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाते जाते हैं। सबसे पहले एफ ए, एफ ए की बात करें सर तो छः लाख और एक सात लाख, छः लाख प्लस एक लाख सात लाख। आपने बोला सर ये सात लाख है। और यहाँ पे मजे की बात देखो, जब ये इन्वेस्टमेंट करेगा ना तो इसका कैश पे फर्क पड़ेगा। जो आठ लाख है उस आठ लाख में से माइनस हो जाएगा कितने, सात लाख। और इसका जो कैश आठ लाख का दिख रहा है अब वो आठ लाख का नहीं दिखेगा, वो कितने का दिखेगा, एक लाख रुपए का दिखेगा। वो दिखेगा कितने का, एक लाख रुपए का। और उसके बदले यहाँ क्या आ जाएगा, इन्वेस्टमेंट आ जाएगा सर। और इन्वेस्टमेंट कितने का करने को तैयार है ये, सात लाख का। क्यों, ये देखो, ये आपने नहीं करना क्वेश्चन के अंदर, ये मैं बता रहा हूं आपको करने की आवश्यकता है ही नहीं ये चीजें, वो तो समझाने के लिए कि ऐसा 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 काम होता है बेसिक से, ठीक है ना। तो इसके पास सात लाख रुपए आ जाता है। अब हम बात करते हैं, जोड़ते जाते हैं। डेटर पांच लाख और दो लाख, डायरेक्ट लिख दूं समझ में आ जाएगा, सात लाख रुपए का। डेटर के बाद बात करते हैं कैश एक लाख और पांच लाख, छह लाख रुपए का। शेयर कैपिटल जुड़ता तो है नहीं, तो सोलह लाख रुपए। इसके बाद तीन लाख और दो लाख, पांच लाख। नाउ अगेन आप चेक करोगे तो आपका बैलेंस शीट का टोटल मैच नहीं होगा। ये कितने हो गए, इक्कीस लाख, बट इधर इक्कीस लाख नहीं हो रहा, बीस हो रहा है। तो सिंपल सी बात है सर, आपने इस कंपनी की जो वैल्यू, इस कंपनी का जो हम बात करें इस कंपनी का जो वैल्यू था वो था छह लाख का, बट आप इसको पेमेंट कितना कर रहे हो? तो जब कभी भी किसी कंपनी को हम एक्स्ट्रा पेमेंट करते हैं, महंगे में पेमेंट करते हैं, तो इसका मतलब क्या मानेंगे? गुडविल है। तो एक गुडविल की एंट्री आपको और करनी पड़ेगी यहाँ पे, गुडविल के नाम से सर एक लाख रुपए, तब जाके आपका ये बीस लाख रुपए मैच हो जाए, इक्कीस लाख रुपए, इक्कीस लाख रुपए मैच हो जाएगा। समझ में आई ये बात? यहाँ तक कोई परेशानी? सारा सेम वैल्यू पे एक्वायर कर लें तो ना तो गुडविल है ना कैपिटल रिजर्व। कम पे खरीद लें उसको सस्ते में तो क्या बनेगा? कैपिटल रिजर्व। ज्यादा पे खरीद लें तो क्या बन जाएगा? गुडविल। चलिए अगले एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। अब अगले, अगले एग्जाम्पल से करने से पहले हम बात करेंगे, चलिए एक और एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं क्योंकि मैं धीरे धीरे बिल्कुल लेके चलूंगा ताकि मेरे लिए आगे का काम आसान हो जाए। देखो टाइम थोड़ा लूंगा, अगर स्टार्टिंग समझ में आ जाएगा ना तो आप बड़े आसानी से एंडिंग भी कर पाओगे एडजस्टमेंट करने के बाद, क्योंकि ये चैप्टर कुछ बच्चों के लिए सरदर्दी बना रहता है, सिर्फ इसलिए। लायबिलिटी अमाउंट, एसेट अमाउंट, ठीक है, लिख भी लेते हैं इसमें सर क्या क्या है, फिक्स एसेट्स और क्या है सर, डेटर और नॉर्मली हम कैश, तीन ही चीज लेके चल रहे हैं। शेयर कैपिटल, यहाँ पे एक चीज और आ गया रिजर्व, ठीक है, और क्रेडिटर, इसे रखते हैं यहाँ, इसको कर लेते हैं थोड़ा बड़ा। चलिए चलिए बात करते हैं। फिक्स एसेट्स अगेन चार लाख, कोई भी डिजिट ले रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि फिक्स है, मैं कोई भी डिजिट ले रहा हूँ। तीन लाख, आठ लाख और इसे चार लाख मान लेते हैं, इसे दो लाख मान लेते हैं, तो कितना और रखना होगा क्रेडिटर में? तो चार तीन सात और आठ पंद्रह लाख, पंद्रह लाख और छः कितने रखने होंगे? नौ लाख। तीन लाख, दो लाख, एक लाख, और यहाँ पे मान लेते हैं हम चार लाख, दो लाख, कितने हो गए इधर? पूरे हो गए? क्रेडिटर आए नहीं? चलो अच्छी बात है, एक और पता चलेगा, क्योंकि बच्चे सोचेंगे सर सेम ही एसेट्स लाइबिलिटी होना चाहिए, ज़रूरी ये भी नहीं है। छः लाख और यहाँ भी क्या आ गया? छः लाख। अब कंसोलिडेट करते हैं। तो अब आपको एक बात और ध्यान देना पड़ेगा। सर क्या देना है? सामने वाली जब कंपनी को हम वैल्यूएशन करते हैं ना, खरीदने की बात करते हैं, तो ओनली शेयर कैपिटल की बात नहीं होती, इंक्लूडिंग रिजर्व एंड सरप्लस की बात होगी वहां पे, ठीक है ना। सिर्फ शेयर कैपिटल नहीं खरीदना। पहले हमने शेयर शेयर कैपिटल के किए क्वेश्चन, अब जो बात होगी इन्वेस्टमेंट शो नहीं करता कंबाइंड बैलेंस शीट नहीं, कंबाइंड बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट को शो नहीं किया जाता, वो कैंसिल हो जाता है। इन्वेस्टमेंट के बदले फर्स्ट क्लास देखा होगा तो मैंने बताया था वो क्या जुड़ गया, एसेट्स और लाइबिलिटी। अब मुद्दे की बात हम करें ना यहाँ पे, तो सर क्या मुद्दे की बात है? अब इसकी वैल्यूएशन यहाँ से लगाई जाएंगी। सर इसकी वैल्यूएशन इससे क्यों लगाई जाएगी? क्योंकि इस कंपनी की अगर मैं वैल्यू की बात करूं तो सर जनरली आठ लाख है। अब इस कंपनी ने, अच्छा हाँ छह लाख, कितने का है? छह लाख। और इस कंपनी ने अब देखते हैं कितने ऑफर किए और ये कितने का। ये कंपनी कहता है कि मैं सात लाख रुपए में अपना कंट्रोल आपको देने के लिए तैयार हूं। तो बट ऑब्वियस से सात लाख की जैसे ही बात करा इसके कैश के ऊपर इंपैक्ट आ जाएगा। आठ लाख में से सात लाख माइनस हो जाएंगे तो इसके पास बचेंगे कितने सर? सर इसके पास बचेंगे एक लाख रुपए। कितने बचेंगे? एक लाख, ठीक है। और इसने इन्वेस्टमेंट कितने कर दिए सर? इन्वेस्टमेंट सात लाख। ये देखो क्वेश्चन में करा कराए मिलेगा, कैश वैश माइनस नहीं करना आपने। मैं फिर से बता दूं क्योंकि पिछली बार मैंने कराया था, काफी सारे बच्चे पूछ रहे थे सर हमें इन्वेस्टमेंट से माइनस, ये सब करा कराए मिलेगा। बस मैं आपके बस एक थीम डाल रहा हूं माइंड में कि ऐसे बैलेंस शीट को ऐसे जोड़ के ये बनाते हैं और इन चीजों का ध्यान रखना है बस। तो सात लाख रुपए, तो सर सात लाख रुपए में बिकने को तैयार है, लेकिन इसकी वैल्यू तो छह लाख रुपए की थी। इसका मतलब यहां पे क्या क्रिएट होगा?
सर गुडविल क्रिएट होगा। कितने का गुडविल क्रिएट होगा? एक लाख का। यहाँ पे देखा आपने वैल्यूएशन जो किया हमने, वो इन दोनों को मिला करके किया है, ठीक है ना। तो अब अगेन हमारा शेयर कैपिटल की अगर हम बात करें तो शेयर कैपिटल हमारा चार लाख है। सर क्या जनरल रिजर्व जोड़ लोगे क्या, या रिजर्व जोड़ोगे? नहीं जुड़ेगा, रिजर्व नहीं जुड़ेगा, वो अकेला ही रहेगा। और बाकी क्रेडिटर कितने का है सर? अब ये भी नहीं जुड़ेगा क्योंकि अकेला है। एफए जुड़ जाएगा सात लाख, डेटर हो जाएगा पांच लाख और कैश दो लाख रुपए। टोटल करके चेक करिए, टोटल करिए छः नौ पंद्रह लाख और इधर, ठीक है ना। बताइए क्या डाउट था? हाँ तो यही चीजें तो मैं बताना चाह रहा हूं कि हम जब सामने वाले कंपनी को एक्वायर करेंगे तो ना तो शेयर अपने में जोड़ेंगे ना तो रिजर्व। अब देखिएगा आपने इस कंपनी का कितना जोड़ लिया पता है? छह लाख अपने अंदर ले रहे हो, छह लाख रुपए, यानी सात लाख रुपए पेमेंट करके कर रहे हो, एक लाख तो गुडविल है, छह लाख तो एक्चुअल। तो छह लाख में तो आप काउंट ढंग ठीक से करो तो छह लाख का एसेट्स तो ऑलरेडी क्लब कर चुके हो अपने में। तो अगर मैं छह लाख का एसेट्स भी क्लब कर लूं, अपना शेयर कैपिटल भी बढ़ा लूं, अपना रिजर्व भी बढ़ा दूं, तो हमारे बैलेंस शीट में टोटलिटी में कितने हो गए? बारह लाख हो गए। छह इधर छह इधर, जबकि आपने कितना पेमेंट किया है? छह, तो छह के हिसाब किताब से चलना चाहिए। तो वो सारी चीजें हैं। और वो जो आप देख रहे हो ना कि इसका रिजर्व, भाई इसके बदले पेमेंट किया है हमने, जो कि यहाँ देखो मैंने माइनस कर रखा है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। चलिए और भी एग्जाम्पल, मैंने कहा ना ये चीजें मैं अपने माइंड से एक एग्जाम्पल बना रहा हूं, आपको ये सब गिवन होगा कि इतने रुपए में खरीदा है और पहले से यहाँ इन्वेस्टमेंट डला हुआ होगा, आपको इन्वेस्टमेंट बनाने की आवश्यकता है ही नहीं उसमें क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए एक और एग्जाम्पल पे चलते हैं। अब एग्जाम्पल पे समझने से पहले एक वर्ड समझ लें जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एम आई, माइनॉरिटी इंटरेस्ट। सर ये माइनॉरिटी इंटरेस्ट क्या होता है इसको समझेंगे हम। देखो माइनॉरिटी का मतलब हर किसी को पता है, दो वर्ड है, एक मेजोरिटी है एक माइनॉरिटी है। आप बताना, जैसे मान लो तीन व्यक्ति हैं, ठीक है, माइनॉरिटी और मेजोरिटी अगर तीन व्यक्ति है और किसी काम के लिए वोटिंग करवाया हमने, एक ने बोला यस इसको नेता बना दिया जाए और दो ने बोला नो सामने वाले व्यक्ति को नेता ना बनाया जाए, लीडर ना बनाया जाए, तो बताओ क्या वो लीडर बनेगा या नहीं बनेगा? नहीं। कैसे? क्योंकि यहाँ पे मेजोरिटी जो है वो नहीं चाहता, और ये कौन हो गए फिर? माइनॉरिटी। यानी कहने का मतलब है जिसकी आबादी इक्यावन, 50% से कम होगी उसे माइनॉरिटी में तोलेंगे। और आपको याद हो कि holding company कब बनेगी? जब उसका कितना स्टेक खरीद ले हम। अभी तक तो सारा खरीद रहे थे हम, लेकिन 51% जैसे ही खरीदेंगे तो बाकी तो बच जाएंगे, तो जो बाकी शेयर होल्डर बच जाएंगे उसको बोला जाएगा माइनॉरिटी इंटरेस्ट। उसको क्या बोलेंगे हम? Minority interest. चलो एक एग्जाम्पल मैं लेता जाता हूं, आप मुझे बताते जाना कि सर कितने माइनॉरिटी इंटरेस्ट होगा। एग्जाम्पल मान लेते हैं शेयर कैपिटल है मेरा 5 लाख रुपए का, एच लिमिटेड ने 80% शेयर खरीद लिया, तो 80% हिस्सा जो है, यानी 80% कितने होंगे सर? 4 लाख जो है वो तो आ गया किसके हिस्से में? एच लिमिटेड के। तो बाकी का जो बच गया 1 लाख रुपए, इसको हम क्या नाम बोलेंगे? माइनॉरिटी इंटरेस्ट, जिसको हम बोलेंगे माइनॉरिटी इंटरेस्ट। सर ये माइनॉरिटी इंटरेस्ट का मतलब क्या है कि अब ये शेयर होल्डर भी हमारे नए वाले बैलेंस शीट में जाएंगे, क्योंकि इसको थोड़ी ना हमने खरीदा है। उस कंपनी के ऊपर जब कंट्रोल किया तो ये वाला जो शेयर्स है वो अपने शेयर कैपिटल में नहीं जोड़ेंगे, लेकिन ये वाला शेयर जो है हमारे बैलेंस शीट के अंदर जाने वाला है, जुड़ेगा नहीं लेकिन अलग से आएगा एमआई। मैं एग्जांपल लेके कराऊंगा अभी, अलग से आएगा किस नाम से? Minority interest. चलिए एग्जाम्पल 2, ये आपको जवाब देना है। एग्जाम्पल 2 की बात करें तो ये आपको जवाब देना है, ध्यान से देना जवाब। एक कंपनी के पास शेयर कैपिटल है 4 लाख का और रिजर्व है 2 लाख का, और एच लिमिटेड ने, सभी जवाब देंगे, 60% स्टेक खरीद लिया, तो माइनॉरिटी इंटरेस्ट बताइए यहाँ पे कितना होगा। जो बच्चे लाइव में वो भी बताइए।
जो बच्चे लाइव में हैं वो भी बताएं। दो लाख चालीस हजार। पहले तो मेजोरिटी बताएं, एच लिमिटेड का क्या हिस्सा होगा? आपने बताया सर एच लिमिटेड का हिस्सा वेरी सिंपल, छह लाख से कैलकुलेशन लेंगे और इसका सिक्सटी परसेंट निकाल लेंगे जो कि आता है तीन लाख साठ हजार। बाकी के जो बच गए दो लाख चालीस हजार वो क्या बने हमारे माइनॉरिटी इंटरेस्ट, यानी वेरी वेरी सिंपल। इसका मतलब तो सर ये हुआ कि जब माइनॉरिटी इंटरेस्ट निकालेंगे तो उसका अधिकार रिजर्व में भी होगा, यही है ना इसका मतलब। उसका अधिकार कहां पे होगा? रिजर्व के अंदर भी रहेगा, सिर्फ शेयर कैपिटल की बात नहीं करें। अब कुछ बच्चों के मन में ख्याल आ सकता है प्रेफरेंस शेयर के भी, ठीक है ना, तो उस प्रेफरेंस शेयर को मैं कराऊंगा, लेकिन पहले धीरे धीरे कराएंगे। वो प्रेफरेंस शेयर वाले जो मन के अंदर आपके डाउट है उसको भी लेंगे कि उसको किस तरीके से एक्वायर करते हैं, क्योंकि वहां पे ना एक डिविडेंड वाली बात आ जाती है जिसके ऊपर फिक्स देना पड़ता है। इक्विटी में डिविडेंड तो नहीं दो दो उसका कोई मतलब नहीं रहता, लेकिन वहां एक डिविडेंड जिसको हम डिविडेंड वाले पार्ट में कवर करेंगे। सुमित ने भी जवाब दे दिया था। चलिए अब हम इसको प्रैक्टिकली अप्लाई कर लेते हैं, है ना। अब इसको हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकली अप्लाई कर लेते हैं। चलिए सर प्रैक्टिकली अप्लाई करेंगे अगर हम तो क्या रहेगा। चलिए अगेन ये क्या है, बैलेंस शीट और liability, amount, assets, amount, fix assets मान लेते हैं दो लाख, डेटर मान लेते हैं पाँच लाख और कैश मान लेते हैं दो लाख और इन्वेस्टमेंट in S limited, मान लेते हैं छह लाख का, ठीक है। इसमें और भी बातें मैं लिखूंगा। ओहो, मैंने अमाउंट भी लिख दिया, चलो इसको तो क्लोन बनाना था हमें। चलिए सर अमाउंट मिटा देते हैं और इधर भी अमाउंट मिटा देते हैं। इधर आ गया शेयर कैपिटल तीन लाख, रिजर्व दो लाख, टोटल कितने हो गए? पाँच दो सात दो नौ और छः पंद्रह लाख। और इधर भी कितने हो गए? पंद्रह लाख। पंद्रह में से बाकी का डाल दो, कितने डाले? दस लाख का, ठीक है। चलिए साहब इधर डाल देते हैं तीन लाख, दो लाख और एक लाख। यहाँ इन्वेस्टमेंट तो आएगा नहीं, तो इस वाले इन्वेस्टमेंट को करते हैं यहाँ से गायब, दो लाख। टोटल कितने का हो गया? तीन दो पाँच और दो सात, ठीक है। इसको दो लाख की जगह पे मैं कर रहा हूँ तीन लाख, आठ हो गए। और इधर भी ले लिया हमने आठ लाख। शेयर कैपिटल जो है वो है चार लाख, रिजर्व जो है वो है दो लाख और क्रेडिटर जो है वो कितने का बचा? दो लाख। अब मैं यहाँ पे जो लिखने जा रहा हूँ उस बातों को समझिएगा। कहता है इन्वेस्टमेंट छह लाख। अब वो जो बोल रहे थे ना सर कैश नहीं हुआ, तो मैंने पहले ही डाल दिया। इसने इन्वेस्टमेंट कितना कर रखा है? छह लाख, और इसने एटी परसेंट स्टेक खरीदा हुआ है। कितने परसेंट स्टेक खरीदा हुआ है? अब बताने की आवश्यकता ही नहीं है कि इसके स्टेक को कितने का खरीदा है। तो सिंपल सी बात है, इसने छह लाख में इसका अस्सी परसेंट खरीदा है, यही कहानी हुई। तो सिंपल सी बात है सर, यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो इसके पास जो शेयर कैपिटल था वो था कितने का? चार लाख, और प्लस रिजर्व कितना था? दो लाख का था। इसका उसने शेयर कैपिटल का, इसको थोड़ा इधर लिख लेते हैं, ये विजुअल नहीं होगा, ये ले लेते हैं।
यहां लिख लेता हूं मैं, शेयर कैपिटल इसका चार लाख। अब शेयर कैपिटल के दो टुकड़े हो जाएंगे सर, दो टुकड़े से मतलब समझ रहे हो, क्योंकि इसने इसका सारा स्टेक तो खरीदा नहीं, हमें यह पता करना है इसका कितने का वैल्यू था और कितने में इसने खरीद लिया है। आप ये नहीं बोल सकते सर इसका वैल्यू छह लाख का, इसने छह लाख में खरीदा है, क्योंकि छह लाख की बात छह लाख में तब मानी जाती जब पूरा खरीदते हैं। तो अब हम अस्सी परसेंट पहले वैल्यूएशन निकालेंगे और फिर पता करेंगे तूने कितने पैसे दिए इस वैल्यूएशन के लिए। तो इसका अस्सी परसेंट देखा जाए तो थ्री पॉइंट दो लाख और बाकी बच गया अस्सी हजार, बाकी बच गया अस्सी हजार। अच्छा वॉइस लो आ रही है, एक मिनट, अब चेक करिएगा ठीक आ रही है? ओके ठीक है, ओके ठीक है सर। हम अपने जो टारगेट है उसके ऊपर आ जाते हैं। यानी सर कहा आपने थ्री ट्वेंटी, तो वो स्टेक है जो कि किसके पास गया, ये गया एच लिमिटेड के पास, ये वाला स्टेक चला गया एच लिमिटेड के पास, और ये वाला किसी के पास नहीं गया, तो जिसको हमने शॉर्ट फॉर्म में माइनॉरिटी इंटरेस्ट का नाम दे दिया। तो सर जब ये होल्ड करता है तो सिर्फ शेयर कैपिटल होल्ड करेगा या प्लस रिजर्व भी होल्ड करेगा? रिजर्व के साथ जाएगा वो होल्ड करने के लिए उसके। तो अगर इन्वेस्टमेंट छह लाख है तो जरूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ शेयर कैपिटल में है, उसका इन्वेस्टमेंट जैसे ही इसने बोला कि यहां पे किया है तो ऑटोमेटिकली उसका कंट्रोल किस पे आ जाएगा, रिजर्व पे भी आ जाएगा। तो सर रिजर्व कितने का है उसकी भी कैलकुलेशन देख लेते हैं। रिजर्व कितने का है, तो सर दो लाख के भी दो टुकड़े करिए आप तो, है ना। अगर दो लाख रुपए के दो टुकड़े हम करें, इसको हटा देते हैं, कितने आएंगे? तो आपने बोला सर इसका दो टुकड़े करो, करोगे आप तो आपका आ जाएगा एक लाख साठ हजार और चालीस हजार। वेरी सिंपल सी बात है सर, जो एक लाख साठ हजार है, अच्छा चालीस लाख कर दिया तो फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। आप कहोगे सर ये जो है ना, ये ओवर द कंट्रोल जो बात कर रहे हो इतनी देर से, तो ये वाला पोर्शन जो है वो तो है एच लिमिटेड का, और ये वाला पोर्शन है एमआई का। समझ में आई बात आपको? अब हम बात करते हैं सर कितने में खरीदा। देखो इसकी जो वैल्यूएशन नापी जाएगी, वैल्यूएशन लगाओगे आप तो 3.2 लाख का तो आपका एक एच लिमिटेड ये गया और 1.6 का, तो it means very simple 3.2 plus 1.6 is equal to 4.8, यानी चार लाख अस्सी हजार रुपए का इसमें इसको मेजोरिटी स्टेक मिलने वाला है। तो सिंपल सी बात है, चार लाख अस्सी हजार के कंट्रोल पाने के लिए ये कितना पेमेंट कर बैठा, तो यानी यहाँ पे क्या बन रहा होगा, गुडविल बन रहा होगा, समझ रहे हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हम जब कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट करते हैं तो एक तो आपको पता चल गया डायरेक्टली गुडविल, मैं लिख देता हूँ गुडविल। जब आपको ये बात पता ही चल गई है तो मैं पहले लिख देता हूँ इसको, और इसको अलग कलर से लिख देते हैं गुडविल। आपने बताओ कितने गुडविल हो गए यहाँ पे, कितने, 1 पॉइंट। और मजे की बात मैं बताऊं, इस चैप्टर के अंदर सिर्फ माइनॉरिटी इंटरेस्ट निकालना ही सबसे बड़ी सरदर्दी रहती है। कई बार 10 नंबर 15 नंबर में बोला गया है कि माइनॉरिटी इंटरेस्ट निकालो, बात खत्म, हमें मत बना के दिखाओ बैलेंस शीट। तो एडजस्टमेंट जो लगेगा वो ऐसे ही लगेगा, और एडजस्टमेंट जब तक आपका अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है कि ये वाला हिस्सा ये ले रहा है, ये वाला हिस्सा ये ले रहा है, तभी तो टोटलिटी में करोगे। अगर मैं यहाँ पे आपसे पूछूं कि बताइए एमआई कितना है, तो एमआई आप झट से बता सकते हो। आप बता सकते हो सर अस्सी हजार तो ये वाला है और चालीस हजार ये वाला है। तो आपने इस तरीके से बता दिया मुझे अस्सी हजार प्लस में चालीस हजार, और बड़े ही आसानी से आपको समझ में आ गया कितना हो गया ये एक सौ बीस हजार, यानी एक लाख बीस हजार। समझ में आया यहाँ पे, क्योंकि इसे तोड़ तोड़ के समझना होगा हमें। चलिए गुडविल तो मैंने 1.2 लाख लिख दिया, किसी बच्चे को गुडविल में डाउट नहीं होना चाहिए। अब सारे एसेट्स को हम मर्ज करते जाते हैं, ये सारा मिटा दिया जाए। गुडविल कैसे आया समझ नहीं आया, चलिए देखते हैं। सर गुडविल कैसे आया, देखिए इसने इन्वेस्टमेंट कितना किया था सर, 6 लाख रुपए का। इसने इन्वेस्टमेंट कितना किया था, 6 लाख रुपए का। बदले में 6 लाख रुपए का जैसे ही इसने इन्वेस्टमेंट किया तो इसको जो मिला अधिकार और उसके अंदर कंट्रोल पे गया वो सिर्फ 480 का। तो सिंपल सी बात है, आप पेमेंट 6 लाख कर रहे हो और आपको सामान मिल रहा है कितने का, 480। सर 480 का कैसे सामान मिला, 3.2 लाख का यहां निकाला हमने शेयर कैपिटल के अंदर, और रिजर्व में भी तो उसका हिस्सा बना 1.6, तो दोनों को ऐड कर दिया हमने तो बन गया हमारा 4.8। तो 6 लाख का पेमेंट 4.8 का, तो गुडविल की अगर हम बात करें तो ये लीजिए 6 लाख का पेमेंट और सामान वन फोर पॉइंट एट का, तो बाकी का जो एक्स्ट्रा था वो बन गया गुडविल। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं, सारे एसेट्स को फटाफट जोड़ लेते हैं। 3 और 2 5 लाख, डेटर कितने हो गए 5 और 2 7 लाख, कैश भी जुड़ जाएगा अब 5 लाख। और क्या चलें, चलते हैं लाइबिलिटी साइड में, शेयर कैपिटल 3 लाख, शेयर कैपिटल के बाद रिजर्व 2 लाख, और क्या है क्रेडिटर कितने का है 12 लाख। अब दोनों को जोड़ देंगे, 10 और 2 जोड़ दिया आपने 12 लाख। तो अब आप टोटल देखेंगे करके तो टोटल मैच ही नहीं होगा। इधर का टोटल बताइए क्या आ रहा है, 7 12 और 19, हाँ नहीं 12 और 5 17 18 लाख, 18.2 लाख आ गया। सर इधर भी 18.2 लाख ही आना चाहिए, लेकिन इधर कितना आ रहा है 17 लाख आ रहा है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे हमें एक पॉइंट और दिखाना पड़ेगा। सर क्या दिखाना पड़ेगा एक पॉइंट और, एम आई यानी माइनॉरिटी इंटरेस्ट। और माइनॉरिटी इंटरेस्ट आपने बताया सर, माइनॉरिटी इंटरेस्ट जो है यहाँ पे देखिए बताया था ना, इसको जोड़ के जगह नहीं था इसलिए मैंने यहाँ करा 1.2। अब मैच हो गया क्या, समझे बात आप? यानी हर एक क्वेश्चन में आपको इसी तरीके से करना होगा। अब डिफरेंट डिफरेंट एडजस्टमेंट देखेंगे, एडजस्टमेंट होगा किसके ऊपर एडजस्टमेंट होगा सर, इन्हीं के ऊपर पॉइंट पे होगा। वो बोलेगा सर मैंने इसके इतना हिस्सा खरीदा है, इतने रुपए में दिए हैं, उसके मैं रिजर्व का इतना हिस्सा खरीदूंगा, उसका क्रेडिटर नहीं खरीदूंगा, क्रेडिटर को लूंगा, सारी बातें होगी उसमें और उसी के हिसाब से करेंगे। कई बार जनरली ऐसा होगा कि इसने इसको सामान बेचा हुआ है, इसने इसको सामान बेचा हुआ है, तो दोनों के प्रॉफिट भी क्लैश हो रहे होंगे। जब मेरी कंपनी बन गई, जैसे कि अमालगमेशन में था हमारा अनरियलाइज प्रॉफिट के नाम से, यहाँ भी आएगा वो कॉन्सेप्ट। डेटर कॉमन हो जाएंगे, यहाँ भी आएगा। तो जिसने एमलगमेशन कर रखा है ना, तो उसी रास्ते पे ये चैप्टर चलने वाला है, एमलगमेशन वाले एडजस्टमेंट पे। ठीक है, तो जिसका एमलगमेशन डाउट में है वो यहाँ से क्लियर हो जाएगा, और जिसको ये चैप्टर आता है उसे एमलगमेशन आसानी से, दोनों एक दूसरे से। लेकिन मजे की बात यह है कि दोनों क्वेश्चन नंबर थ्री, सॉरी फोर और फाइव अलग से ही आता है पंद्रह पंद्रह नंबर का। यानी जिसने ये दो चैप्टर कर लिए तीस नंबर, वो वैसे ही पास हो जाना है एग्जाम के अंदर। ठीक है, बताइए यहां तक कोई डाउट है क्या? यहां तक कोई डाउट? अभी बुक के क्वेश्चन पे नहीं आएंगे, पहले मैं सारे अपने एग्जाम्पल बना के करवा दूं मैं। कोई डाउट है? ऑल्दो आप करना चाहते हैं तो मैं एक बार देख लूं, बुक में दिखाइए, एक क्वेश्चन मैं दे सकता हूं आपको करने के लिए, और स्टार्टिंग ही शायद यही है, इलस्ट्रेशन नंबर टू।
एक इलस्ट्रेशन नंबर वन और इलस्ट्रेशन नंबर टू नए बैलेंस शीट के हिसाब से करके दिखाया, आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। इसमें बस समझ में क्या नहीं आता, माइनॉरिटी इंटरेस्ट जो कि मैंने अभी बताया है और वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। आप फटाफट से जिसके पास बुक है वो बताइए क्वेश्चन नंबर टू में एमआई क्या होगा। क्वेश्चन नंबर टू में एमआई क्या होगा? कहता है चालीस हजार शेयर खरीदे हैं इसने, पता है कितने का? चार लाख का। बताइए एमआई क्या होगा? चालीस हजार, चालीस हजार शेयर का मतलब फोर्टी परसेंट। उसके पास टोटल शेयर कितने थे? दस हजार थे या एक लाख? दस हजार शेयर थे और उसमें से कितने खरीदे? चालीस या चार?
दस हजार नहीं है एक लाख है शायद।
एक लाख है भाई, सही से जीरो वगैरह को सही से गिनो। लेटेस्ट पेपर पैटर्न पे मुझे एक वीडियो बनानी है, बीस दिन के हिसाब से, पंद्रह दिन बचा है, तो मैं पेपर भी दिखा दूँगा इनफैक्ट आपको जो कि आया था। लेकिन वो पेपर जो है लेटेस्ट बात करें तो प्रोग्राम वालों का पेपर होगा, ऑनर्स का पेपर नहीं होगा। हाँ कितना? एक लाख। आप चेक कर लीजिए, बैलेंस शीट बना रखा है वहां पे, एम आई एक लाख आना चाहिए, ठीक है ना? आ रहा है आपकी बुक कौन ले गया? तो उसके हिसाब से रहेगा। बाकी पेपर वाले पैटर्न की मैं बात करूं तो अभी तक ऑनर्स का पेपर हुआ ही नहीं है। ओबी में हुआ था तो उसकी कोई वैल्यू नहीं देता मैं। नॉर्मल पे ऑनर्स का पेपर अभी तक नहीं हुआ है। बाय चांस मुझे कोई पेपर मिलता है रेगुलर का मिले, मैं एक बार पता कर लूँगा, तो डेफिनेटली मैं आप सभी को वो पेपर क्वेश्चन पेपर शो करूंगा और साथ के साथ उसका सॉल्यूशन भी दूंगा ऑनर्स का। अगर ऑनर्स का नहीं मिला तो थोड़ा बहुत आइडिया हमें प्रोग्राम के बेसिस पे भी मिल जाएगा। मैं पेपर पैटर्न एक बार बताऊंगा कि ऐसा आया था इस बार और आपका भी ऐसा आने के चांसेस बनते हैं इस बार, ठीक है ना। अगली क्लास के अंदर हम क्या करेंगे? हाँ बिल्कुल, आपको जो बैलेंस शीट बनानी है ना क्वेश्चन में, ये तो देखो समझाने के लिए है। आपको बैलेंस शीट कौन सी बनानी है? वही जो फाइनल अकाउंट में सीखा है, वही बैलेंस शीट हर जगह होगी, पूरे किताब में, पूरे सब्जेक्ट में वही बैलेंस शीट बनेगी। जब भी बोला जाए बैलेंस शीट, आपने वो पकड़ के चलना है। ये वाला थोड़ा सा मेरे लिए आसान हो जाता है कि मैं जल्दी से जल्दी ड्रॉ करके आपको समझा पाऊँ। अगर आपको ये सारी समझ में आ गए तो वहां पे तो वही डालोगे, share holder fund, reserve and surplus, वो सारी चीजें एंड ऑल, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में कल सुबह क्लास रहेगी। कल सुबह की क्लास में सर क्या करवाओगे? कल सुबह की क्लास में टू बी कंटिन्यू इसके एडजस्टमेंट पे चलेंगे, ठीक है ना।
कोई डाउट? मैं क्लास एंड कर रहा हूं अब आपकी।